Hi friends, Sushovona's kitchen में आप सभी लोगों को स्वागत करती हूँ। मेरे आज का रेसिपी है Plastic Chutney, जो बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। अब ये रेसिपी एक बार बनाओगे तो एक हफ्ते के लिए खा सकते हो। तो चलिए फ्रेंड, आज का रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर लिया हूँ Raw Papaya, यानी कि कच्चा पपीता। इसको मैंने काट कर लूँगी। तो देखो यहाँ पर मैंने काट कर लिया दो टुकड़ों में। उसके बाद सारे सीड्स को ऐसी तरह निकाल लेना है। उसके बाद ये पपीते को हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर लूँगी। और यहाँ पर देखो मैंने ऐसे तरह छोटी छोटी टुकड़ा कर लिया। और उसके बाद सारे पपीते को ऐसे तरह अच्छे से साफ कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर देखो मैंने अच्छे से साफ कर लिया हूँ और इसका ऊपर जो लेयर है इसको छीन लूँगी। तो देखो यहाँ पर मैंने छीन लिया अच्छे से। और उसके बाद सारे पपीते को ऐसे तरह ग्रेट कर लेना है। और यहाँ पर देखो मैंने ऐसे तरह सारे पपीते को ग्रेट कर रही हूँ। और यहाँ पर देखो मैंने ऐसे तरीके से सारे पपीते को ग्रेट कर लिया। यहाँ पर ये बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई को गर्म कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर डाला ऑयल। उसके बाद यहाँ पर एक सूखी हुई मिर्ची डाला और यहाँ पर डाला सरसों, ब्लैक सरसों डाला। यहाँ पर थोड़ा सा डालेंगे टर्मरिक पाउडर और उसके बाद सारे पपाया को इसके अंदर डाल देंगे। तो देखो यहाँ पर मैंने डाल दिया और उसके बाद अच्छे से चलाते रहना। अब डालेंगे इसका अंदर नमक और इसको अच्छे से पकाते रहना। इसी तरह देखो मैंने पका रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पर डालेंगे वन कप के तरह पानी और उसके बाद यहाँ पर थ्री मिनट के लिए ऐसे तरह कवर करके रखना है। और थ्री मिनट हो गई है और यहाँ पर पपाया सारे बॉइल्ड हो गई है। और बॉइल्ड होने के बाद आप देख ही रहे हो इसका अंदर जो पानी डाला था वो सारे ये एब्जॉर्ब कर लिया। उसके बाद यहाँ पर डालेंगे एक कटोरी चीनी। मैंने यहाँ पर एक के जी पपीते के लिए एक कटोरी चीनी डाला। अब अच्छे से सारे पकाते रहना और ये चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी पपाए के साथ। और यहाँ पर देखो इसका अंदर से ही पानी निकल रही है और मैंने एक्स्ट्रा पानी इसके अंदर ऐड नहीं किया। और इस टाइम पे मैंने यहाँ पर एक नींबू को कट कर लेती हूँ और यहाँ पर मैंने हाफ नींबू यूज़ किया और हाफ रखा। और यहाँ पर देखो ऐसे ही पानी निकल रही है, मैंने एक्स्ट्रा पानी यहाँ पर ऐड नहीं किया। इस टाइम पे मैंने यहाँ पर डाल देंगे काजू बादाम। इसके बाद डालेंगे किशमिश। आपके पास जो Dry Fruit है सारे डाल सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर टू मिनट के लिए ऐसे ही पकाते रहना।
और उसके बाद यहाँ पर जो नींबू का रस मैंने निकाल लिया था उसको मैंने इसका अंदर डाला और उसके बाद ये एक बार मिक्स करके गैस का फ्लेम ऑफ कर देना। तो मेरे आज का रेसिपी एकदम बन के रेडी है। आप ये रेसिपी एक बार बना के एक हफ्ते के लिए स्टोर करके भी रख सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो मेरे आज का रेसिपी आपको कैसा लगा वो कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर देना और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching, thank you.